Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. कैसे हैं सभी लोग? I hope अच्छे होंगे। चलिए आज फिर आपके लिए Bollywood की कुछ और इंटरेस्टिंग स्टोरीज लेकर आई हूँ। I hope आपको पसंद आए। उन्नीस सौ चौरानवे में सलमान ने मारी थी ऐसी दहाड़, थर्रा गया था बॉक्स ऑफिस। अक्षय Govinda सब पर पड़े थे भारी। Bollywood के दबंग salman khan पिछले तीन दशकों से Bollywood पर राज कर रहे हैं। दुनिया भर में सलमान के चाहने वालों की कमी भी नहीं है। आज हम आपको सलमान से जुड़ी एक ऐसी बात बताने जा रहे हैं जिससे शायद आप भी अनजान रहे होंगे। साल उन्नीस सौ चौरानवे में बॉक्स ऑफिस पर salman khan ने कब्जा ही कर लिया था। यही वो साल था जब सलमान ने अपने करियर की पहली ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर फिल्म दी थी। salman khan अकेले ही साल उन्नीस सौ चौरानवे में सारे एक्टर पर भारी पड़ गए थे। चलिए आपको बताते हैं कि उस साल की पांच सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्मों के बारे में, जिसमें सलमान की फिल्म नंबर वन पर थी। hum apke hai kaun. salman khan और Madhuri Dixit यह फिल्म साल उन्नीस सौ चौरानवे की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म बनी थी। विकिपीडिया के आंकड़ों के अनुसार इस फिल्म ने वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर कुल 250 करोड़ की कमाई की थी। यह फिल्म सूरज बड़जात्या द्वारा लिखित और निर्देशित थी और राजश्री प्रोडक्शन द्वारा निर्मित भी थी। इस फिल्म ने रिलीज के साथ ही बॉक्स ऑफिस पर हंगामा मचा दिया था। Mohra साल उन्नीस सौ चौरानवे की एक्शन थ्रिलर फिल्म Mohra, जो राजीव राय द्वारा सहलिखित, संपादित और निर्देशित थी और उनके पिता गुलशन राय द्वारा निर्मित भी थी। इसमें Akshay Kumar, सुनील शेट्टी और रवीना टंडन लीड रोल में नजर भी आए थे। इनके अलावा नसीरुद्दीन शाह, रजा मुराद, गुलशन ग्रोवर, परेश रावल, सदाशिव अमरापुर और कुलभूषण खरबंदा सपोर्टिंग रोल में नजर भी आए थे। यह फिल्म साल उन्नीस सौ चौरानवे की दूसरी सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म बनी थी, जिसने वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर कुल पंद्रह दशमलव इक्यासी करोड़ रुपए बटोरे थे। अब बात करते हैं क्रांतिवीर की। क्रांतिवीर साल उन्नीस सौ चौरानवे की तीसरी सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म बनी थी, जिसने वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर कुल बारह दशमलव पिचासी करोड़ रुपए की कमाई भी की थी। इस फिल्म का निर्देशन और निर्माण मेहुल कुमार ने किया था। फिल्म में नाना पाटेकर, डिम्पल कपाड़िया, अतुल अग्निहोत्री, ममता कुलकर्णी मुख्य भूमिका में भी थे। वहीं फरीदा जलाल, परेश रावल, टीनू आनंद, डैनी डेंजोगप्पा सहायक भूमिकाओं में भी नजर आए थे। अब बात करते हैं राजा बाबू की। राजा बाबू डेविड धवन द्वारा निर्देशित उन्नीस सौ चौरानवे की सबसे चौथी सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म बनकर सामने आई थी, जो रिलीज के साथ ही बॉक्स ऑफिस पर छा गई थी। यह एक मेलोड्रामा कॉमेडी फिल्म थी। इसमें Govinda, करिश्मा कपूर, शक्ति कपूर, kadar khan और अरुणा ईरानी, प्रेम चोपड़ा, गुलशन ग्रोवर नजर आए थे। इस फिल्म का संगीत आनंद मिलिंद का था, गीत समीर के थे और यह फिल्म उन्नीस सौ बानवे की तमिल फिल्म रसुकुट्टू से प्रेरित थी। इस फिल्म ने वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर कुल बारह दशमलव सत्ताईस करोड़ रुपए ही कमाए थे।
अब बात करते हैं आखिरी उन्नीस सौ चौरानवे की लास्ट फ़िल्म, मैं खिलाड़ी तू अनाड़ी। मैं खिलाड़ी तू अनाड़ी समीर मलकान द्वारा निर्देशित उन्नीस सौ चौरानवे की पांचवी सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फ़िल्म बनी थी। यह एक एक्शन कॉमेडी फ़िल्म थी जिसमें Akshay Kumar, Saif Ali Khan, शिल्पा शेट्टी और रागेश्वरी मुख्य भूमिकाओं में थे। वहीं शक्ति कपूर, जॉनी लीवर और kadar khan भी सहायक भूमिकाओं में नज़र आए थे। इसने वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर कुल ग्यारह दशमलव चौंसठ करोड़ रुपए की कमाई की थी। आपको स्टोरी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर आपको स्टोरी अच्छी लगी हो तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना ना भूलें। Thanks for watching, bye bye, जय श्री राम।